नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए रिकैप से आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है, बॉक्सिंग डे कब मनाया जाता है? उत्तर है 26 December. एलपीजी बॉटलिंग प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तर है ओडिशा। इंडस्ट्री 4.0 समर्थ उद्योग सेंटर कहाँ खोला जाएगा? उत्तर है IISc Bengaluru. Jewel in the crown of Kashmir अथवा श्रीनगर ज्वेल के नाम से किसे जाना जाता है? उत्तर है डल झील। राजस्व आसूचना निदेशालय यानी directorate of revenue intelligence DRI का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर है नई दिल्ली। भारतीय संविधान सभा द्वारा नेशनल एंथम को कब अपनाया गया था? उत्तर है 24 जनवरी 1950। अटल भूजल योजना के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था से ऋण सहायता ली जाएगी? उत्तर है विश्व बैंक। बेलम केव्स फेस्टिवल का संबंध किस राज्य से है? उत्तर है आंध्र प्रदेश। स्नो एक्स क्या है? उत्तर है नासा का एक मौसमी अभियान। ओमान की खाड़ी में किन तीन देशों की नौसेनाएं संयुक्त सैन्य अभ्यास करने जा रही हैं? उत्तर है ईरान, चीन और रूस। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि मिग 27 ने किस स्थान से अपनी अंतिम उड़ान भरी? ऑप्शन है जोधपुर, कारगिल, चेन्नई या फिर पालम। हाल ही में आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स ने मिग 27 को विदाई दी। इस फाइटर जेट ने एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर से अपनी अंतिम उड़ान भरी। इस दौरान स्क्वाड्रन नंबर 29 से जुड़े सात मिग 27 विमानों ने अंतिम उड़ान भरी, जिसे स्कॉर्पियंस के रूप में भी जाना जाता है। मिग 27 का अंतिम बेड़ा सुखोई एस यू थर्टी द्वारा एस्कॉर्ट लैंड किया गया था। उसके बाद पारंपरिक वाटर कैनन सैल्यूट किया गया। इसके अन्य प्रकार जैसे MiG twenty three B N, MiG twenty three M F और द प्योर मिग 27 पहले ही भारतीय वायुसेना से सेवानिवृत्त हो चुके हैं। बता दें कि 1999 की ऐतिहासिक कारगिल लड़ाई में इस बेड़े ने अपनी अहम भूमिका निभाई थी और ऑपरेशन पराक्रम में सक्रिय भाग लिया था। कारगिल युद्ध के दौरान निभाई गई भूमिका के लिए भारतीय वायुसेना के पायलटों ने इस विमान को बहादुर उपनाम दिया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए जोधपुर। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। तो चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? ऑप्शन है आलमगीर आलम, हेमंत सोरेन, रामेश्वर उरांव या फिर सत्यानंद भोक्ता। हेमंत सोरेन ने हाल ही में झारखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है।
बता दें कि हेमंत सोरेन का संबंध झारखंड मुक्ति मोर्चा से है। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने रांची के मोहराबादी मैदान में श्री सोरेन को पद की शपथ दिलाई। झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में सोरेन का यह दूसरा कार्यकाल है। सोरेन के साथ आलमगीर आलम, रामेश्वर उरांव और सत्यानंद भोक्ता को भी राज्य कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई है। अब बात करें झारखंड की तो इसकी राजधानी रांची है। 15 नवंबर 2000 को झारखंड देश के 28वें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था। यह बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, हेमंत सोरेन। दूसरा प्रश्न, प्रसिद्ध नाथुला दर्रे का रास्ता किस झील से होकर गुजरता है? ऑप्शन है मैनमेचो झील, लंपोकरी झील, सोमगो झील या फिर गुरु डोंगमार झील। भारी बर्फबारी के कारण सिक्किम के पूर्वी हिस्से में स्थित नाथुला दर्रे में फंसे लगभग डेढ़ हजार लोगों को बचाया गया है। तो आइए अब यहीं पर नाथुला दर्रे के बारे में विस्तार से जानते हैं। नाथुला दर्रा उन्नीस सौ बासठ में बंद होने से पहले भारत और तिब्बत के बीच का एक मुख्य गलियारा था। गंगटोक से लगभग 55 किलोमीटर की दूरी पर 14,400 फीट की ऊंचाई पर स्थित नाथुला का रास्ता सोमगो झील से होकर गुजरता है। यह दुनिया की सबसे ऊंची सड़कों में से एक है और यह अल्पाइन वनस्पतियों से समृद्ध है। इस सड़क को चुंबी घाटी से भी देखा जा सकता है। नाथुला भारतीय नागरिकों के लिए सप्ताह में पाँच दिन यानी बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार को खुला रहता है। विदेशी नागरिकों को नाथुला जाने की अनुमति नहीं है। बात करें सिक्किम के अन्य पासेस यानी दर्रों की, तो उसमें शामिल हैं जेलेपला पास, डोंकिया पास और चीवा भंजंग पास। तो चलिए अब बात करते हैं सिक्किम की कुछ अहम झीलों के बारे में। सिक्किम में कई खूबसूरत झीलें मौजूद हैं। तिब्बत से सटे उत्तरी सिक्किम पठार में कई पर्वत झीलें हैं, जिनमें से गुरु डोंगमार और छो लामो सबसे प्रसिद्ध हैं। आपको बता दें कि छो लामो झील तीस्ता नदी का स्रोत है। वहीं पूर्वी सिक्किम में सोमगो झील पर्यटकों के लिए सबसे लोकप्रिय है। इसके अलावा सिक्किम की अन्य झीलें हैं मैनमैचो झील, लंपोकरी झील, खेचियोपलरी झील और गुरु डोंगमार झील। तो इस सवाल में आपसे नाथुला दर्रे का रास्ता पूछा गया है, तो यह सोमगो झील से होकर गुजरता है, यानी ऑप्शन सी। तीसरा सवाल, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है? ऑप्शन है अमिताभ बच्चन, धुंडीराज गोविंद फाल्के, विनोद खन्ना या फिर दिलीप कुमार। हाल ही में अमिताभ बच्चन को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा यह पुरस्कार प्रदान किया गया।
बता दें कि इस पुरस्कार का नाम धुंडीराज गोविंद फाल्के के नाम पर पड़ा है। धुंडीराज गोविंद फाल्के को भारतीय सिनेमा के पिता यानी फादर ऑफ इंडियन सिनेमा के रूप में भी जाना जाता है। इस पुरस्कार को उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया था। अमिताभ बच्चन ने भी इसी साल सात हिंदुस्तानी नामक फिल्म के साथ हिंदी फिल्म उद्योग में अपनी शुरुआत की थी। भारतीय सिनेमा में एक कलाकार को दिए जाने वाले सर्वोच्च सम्मान के रूप में इस पुरस्कार में स्वर्ण कमल पदक, शॉल और 10 लाख रुपए का नकद पुरस्कार शामिल है। इसके अलावा 2017 में दिवंगत अभिनेता विनोद खन्ना को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। चौथा प्रश्न, हाल ही में किस राज्य को अपनी पहली एलिफेंट कॉलोनी मिली है? ऑप्शन है उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, केरल या फिर कर्नाटक। हाल ही में मध्य प्रदेश को अपनी पहली एलिफेंट कॉलोनी मिली है। बता दें कि हर साल की तरह पिछले साल भटके लगभग 38 हाथी भोजन और पानी की तलाश में बांधवगढ़ के जंगलों में वापस आ गए हैं। इस सीजन की शुरुआत में वे पहली बार इन जंगलों में आए हैं। दरअसल मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट का दर्जा प्राप्त है। यहाँ 2019 की बाघ गणना में अनुमानित बाघों की सबसे अधिक संख्या 526 दर्ज की गई थी। हालाँकि हाथियों के झुंड और बाघों के बीच संघर्ष की संभावना को खारिज कर दिया गया है, क्योंकि एक शाकाहारी है और दूसरा मांसाहारी, इसलिए कोई प्रतिस्पर्धा नहीं है। बता दें कि बांधवगढ़ के अलावा ओडिशा के दो नर हाथी नरसिंहपुर के जंगलों में भी भटक गए थे। लिहाजा राज्य सरकार ने उन्हें पकड़ने के लिए केंद्र को एक आवेदन भेजा था। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत हाथी शेड्यूल एक का प्रजाति है और वनवासी इस क्षेत्र में संघर्ष की आशंका जताते हैं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश। पांचवा प्रश्न, सुर्खियों में रहा रातापानी वन्यजीव अभयारण्य निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल है? ऑप्शन है ताप्ती नदी, टोंस नदी, बेतवा नदी या फिर केन नदी। मध्य प्रदेश के एक स्थानीय धर्मगुरु के मंदिर को हटाए जाने के कारण ग्रामीणों द्वारा विरोध किया जा रहा है। बता दें कि यह मंदिर रातापानी अभयारण्य के भीतर स्थित था। रातापानी वन्यजीव अभयारण्य दरअसल मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। यह अभयारण्य बेतवा नदी का उद्गम स्थल भी है। तो आइए अब बेतवा नदी के बारे में जानते हैं। बेतवा को संस्कृत में वेत्रावती कहा जाता है। उद्गम से लेकर यमुना में मिलने तक बेतवा की कुल लंबाई 590 किलोमीटर है, जिसमें से 232 किलोमीटर मध्य प्रदेश में है और बाकी तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर उत्तर प्रदेश में। 1973 में हुए उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्यों के बीच एक अंतर्राज्य समझौते के अनुसार बेतवा नदी बोर्ड अधिनियम 1976 के तहत बेतवा नदी बोर्ड यानी बीआरबी का गठन किया गया था।
दरअसल बेतवा नदी के उद्गम के कई बिंदु हैं। पहला भोपाल से कोलार रोड पर झीरी गांव के पास स्थित एक अवसाद है। दूसरा अब्दुल्लागंज के पास रातापानी राष्ट्रीय उद्यान के भीतर है। यमुना का बेतवा उपबेसिन मध्य भारत में बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है। इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से होती है। इसके अलावा बेतवा नदी उत्तर प्रदेश के हमीरपुर के पास यमुना नदी में मिल जाती है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, बेतवा नदी। छठवां प्रश्न, किस मंत्रालय ने मठ क्रय यानी ईबी क्रय नामक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? ऑप्शन है गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय या फिर वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने बैंकों द्वारा संलग्न परिसंपत्तियों की ऑनलाइन नीलामी के लिए ईबी क्रय नामक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। इसके अलावा डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों यानी पीएसबीज के प्रमुखों, भारतीय बैंक संघ के मुख्य कार्यकारी और प्रमुख निजी क्षेत्र के बैंकों के प्रतिनिधियों के साथ कई बैंकिंग मुद्दों पर भी चर्चा की है। इन मुद्दों में शामिल हैं डिजिटल लेन देन को बढ़ाने के लिए कदम, बैंकों द्वारा क्रेडिट आउटरीच, पीएसबी द्वारा एनबीएफसी और एचएफसी को समर्थन इत्यादि। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, वित्त मंत्रालय। सातवां प्रश्न, फ्लेमिंगो फेस्टिवल का आयोजन किस राज्य में किया जाने वाला है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, नागालैंड, राजस्थान या फिर केरल। फ्लेमिंगो फेस्टिवल का आयोजन जल्द ही आंध्र प्रदेश में किया जाने वाला है। नेल्लोर जिले के पुलीकट झील में फ्लेमिंगो जैसे कई प्रवासी पक्षी पहुंच चुके हैं। फ्लेमिंगो फेस्टिवल दरअसल एक वार्षिक आयोजन है, जिसके इस बार नेल्लोर जिले में जनवरी माह के पहले सप्ताह आयोजित होने की संभावना है। पुलीकट में चालीस हजार से अधिक फ्लेमिंगो इस दौरान देखे जा सकते हैं। बता दें कि यहाँ पक्षियों की लगभग 75 प्रजातियां आती हैं, जिनमें से 30 पक्षी प्रजातियां प्रवासी हैं। इस उत्सव में विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों को आयोजित करने और उत्सव के दौरान खारे पानी के पारिस्थितिकीय तंत्र पर जागरूकता बढ़ाने के लिए चार जगहों को चुना गया है। ये हैं सुल्लरपेटा, बीवी पालम, अताकनिथिप्पा और नेलापट्टू। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश। आठवां प्रश्न, हाल ही में किस देश ने लॉन्ग मार्च फाइव वाई थ्री नामक रॉकेट लॉन्च किया है? ऑप्शन है रूस, अमेरिका, फ्रांस या फिर चीन। हाल ही में चीन ने लॉन्ग मार्च फाइव वाई थ्री नामक रॉकेट लॉन्च किया है। दक्षिण चीन के हैनान प्रांत के वेंचांग स्पेस लॉन्च सेंटर से देश के सबसे बड़े वाहक रॉकेट को लॉन्च किया गया है। यह रॉकेट अपने साथ Shijian twenty technological experiment satellite नामक देश के अधिक वजनी, भारी और सबसे उन्नत संचार उपग्रह को लेकर गया है।
लॉन्ग मार्च फाइव दरअसल एक बड़ा दो चरण वाला रॉकेट है। चीन के aerospace science and technology corporation के मुताबिक यह रॉकेट सौर मंडल में बृहस्पति और अन्य ग्रहों का पता लगाने के लिए जांच भेजने में सक्षम है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, चीन। नौवां प्रश्न, हाल ही में किसने एक महिला द्वारा लॉन्गेस्ट सिंगल स्पेस वॉक का रिकॉर्ड कायम किया है? ऑप्शन है Peggy Whitson, Christina Koch, Scott Kelly या फिर गेन्नेडी पडलका। हाल ही में एक महिला द्वारा लॉन्गेस्ट सिंगल स्पेस वॉक का रिकॉर्ड कायम किया गया है। यह रिकॉर्ड अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टीना कोच ने 290 दिनों में बनाया। इससे पहले अमेरिका की ही पैगी व्हिटसन ने यह रिकॉर्ड दो सौ नवासी दिनों में बनाया था, जिसे क्रिस्टीना ने तोड़ा है। यहाँ आप इस सूची में इन रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं। पुरुषों की बात करें तो स्कॉट कैली ने 342 दिन बिताए थे। किसी पुरुष अथवा महिला द्वारा अंतरिक्ष में बिताया गया सबसे लंबा संचयी समय 878 दिन का है। उन्नीस सौ अट्ठानवे और 2015 के बीच पांच अंतरिक्ष यानों में आठ सौ सत्तासी दिन बिताकर रूस के गेनेडी पडलका ने यह रिकॉर्ड कायम किया था। तो यहाँ पर एक महिला द्वारा पूछा गया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, क्रिस्टीना कोच। दसवां प्रश्न, हाल ही में कौन 2019 के लिए महिला विश्व रैपिड शतरंज चैंपियन बनी है? ऑप्शन देखते हैं, कोनेरू हम्पी, सुब्बारमन विजय लक्ष्मी, सौम्या स्वामीनाथन या फिर तानिया सचदेव। भारतीय ग्रैंड मास्टर कोनेरू हम्पी 2019 महिला विश्व रैपिड शतरंज चैंपियन बन गई हैं। उन्होंने रूस के मॉस्को में फाइनल मुकाबले में चीन की लेई तिंगजी को हराया है। इस प्रतियोगिता में लेई तिंगजी ने रजत, जबकि तुर्की की एकातेरिना एटालिक ने कांस्य पदक जीता। यह हम्पी के लिए एक महत्वपूर्ण जीत है, जो भारत की सबसे अच्छी महिला शतरंज खिलाड़ी हैं। हम्पी क्लासिकल फॉर्मेट में अधिक सहज हैं और अपनी स्किल्स को रैपिड फॉर्मेट में एक नए स्तर पर ले जाने का प्रयास कर रही हैं। इसके अलावा बता दें कि पुरुषों का यह खिताब नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने जीता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, कोनेरू हम्पी। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। महादेई नदी जल विवाद किन राज्यों से संबंधित है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, तेलंगाना और कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक या फिर केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।